Hello everyone, welcome to class number eight of the topic MS Word. So आज के क्लास में हमारा एक नया डिस्कशन का टॉपिक होगा। सो, आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक होगा Text alignment. तो ये Text alignment क्या है, Text alignment को हम MS-WORD में क्यों यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं, उसके बारे में कंप्लीटली आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं Text alignment के बारे में। तो ये Text alignment है क्या? देखो, MS-WORD हम क्यों यूज करते हैं? डॉक्यूमेंट बनाने के लिए। तो डॉक्यूमेंट्स हम जब बनाते हैं तो मल्टीपल नंबर ऑफ टेक्स्ट्स वहां पे हमारे हमारे डॉक्यूमेंट में अवेलेबल होते हैं। ओके, तो जैसे कि हम कुछ लिखते हैं यहाँ पे, ओके, तो यहाँ पे हमने लिखा कुछ टेक्स्ट। ओके, अभी हमें इसको क्या करना है, हमें यहाँ पे Text alignment अप्लाई करना है। तो ये Text alignment है क्या, सबसे पहले हम ये जानते हैं। तो ये Text alignment का मतलब क्या है? Text alignment means the placement of text in a particular line. एक पर्टिकुलर लाइन में हम हमारे टेक्स्ट को कौन से पोजीशन से प्लेस करना शुरू करना चाहते हैं, कौन से पोजीशन से टाइप होना शुरू हो हम चाहते हैं, उसको बोलते हैं Text alignment. ओके, तो जैसे कि अभी देख सकते हो यहाँ पे अगर हम कुछ भी टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं तो वो टेक्स्ट कहाँ से अलाइन होना शुरू हो रहा है, कहाँ से शुरू हो रहा है, लेफ्ट साइड से शुरू हो रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारे टेक्स्ट के ऊपर, डॉक्यूमेंट के ऊपर जो अलाइनमेंट अप्लाई किया गया है, जो Text alignment अप्लाई किया गया है, वो है Left align, जिसके द्वारा हम इस डॉक्यूमेंट में कुछ भी अगर टाइप करेंगे तो वो लेफ्ट साइड से ही उस लाइन में प्लेस होना शुरू होगा। ओके, then अगर मैं चाहूं कि इस डॉक्यूमेंट में कुछ भी अगर मैं टाइप कर रहा हूं तो वो राइट साइड से अलाइन होना शुरू हो, राइट साइड में प्लेस होना शुरू हो, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, Right align अप्लाई करना पड़ेगा। अगर मैं चाहता हूं कि अगर कोई टेक्स्ट में टाइप करूं तो वो Center से अलाइन होना शुरू हो, ना कि लेफ्ट से हो ना कि राइट से हो, तो उसके लिए हमें कौन सा Text alignment यूज करना पड़ेगा, center alignment. Okay, so text alignment ऐसे तीन तरह के तो मेनली होते हैं, left alignment, right alignment, centre alignment. But उसके साथ और एक तरह का हमें और एक अलाइनमेंट का फीचर हमें प्रोवाइड करता है MS-WORD, जिसको हम बोलते हैं जस्टिफाइड। ओके, तो ये जस्टिफाइड अलाइनमेंट कहाँ पे यूज होता है? जैसे कि हम बुक्स देखते होंगे, क्वेश्चन पेपर्स देखते होंगे, वहाँ पे क्या होता है कि देखना मार्जिन के दोनों साइड में इक्वल स्पेस मेंटेन होता है जब भी कोई टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बना हुआ होता है तो, राइट। तो दोनों साइड में अगर हम एक डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, डॉक्यूमेंट में, डॉक्यूमेंट के both left and right side में अगर हम इक्वल स्पेस मेंटेन करना चाहते हैं तो वो हम कर सकते हैं by using, uh, which property, by using justify property और Justify alignment. ओके, तो ये Text alignment हम कैसे चेंज कर सकते हैं वो हम देखेंगे अभी प्रैक्टिकली। तो जिस भी पर्टिकुलर टेक्स्ट का टेक्स्ट, Text alignment चेंज करना है पहले उसको सिलेक्ट करो। ओके, उसके बाद होम टैब के अंदर पैराग्राफ ग्रुप में जाओ। पैराग्राफ ग्रुप में यहाँ पे देखो ये चार ऑप्शंस गिवन है। तो सबसे पहला वाला इसको बोलते हैं अलाइन लेफ्ट या फिर Left alignment. तो बाय डिफॉल्ट जबकि हमारा टेक्स्ट यहाँ पे Left alignment के फॉर्म में है, जो भी हम टाइप कर रहे हैं वो लेफ्ट साइड से शुरू हो रहा है, इसीलिए देखो वो Left alignment सिलेक्टेड है। अगर मैं चाहता हूँ कि अभी जो टेक्स्ट टाइप हो वो राइट साइड से शुरू हो, तो देखो Right alignment में क्लिक करेंगे, सॉरी ये Center अलाइन, ये Right alignment में क्लिक करेंगे तो देखो सारा टेक्स्ट हमारा राइट साइड में आ गया। ओके, और अगर हम कुछ भी टेक्स्ट यहाँ पे टाइप करेंगे तो ये राइट साइड में, राइट साइड से देखो लेफ्ट साइड में जा रहा है। मतलब कुछ भी टेक्स्ट अगर हम टाइप कर रहे हैं तो वो अलाइन कहाँ से शुरू हो रहा है, राइट साइड से शुरू हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमने अभी हमारे Text alignment को चेंज करके क्या कर दिया है, Right alignment कर दिया है। ओके, अगर हम चाहते हैं कि अगर हम कुछ भी टाइप करें तो वो Center से शुरू हो, तो उसके लिए हम कौन सा यूज करेंगे अलाइनमेंट, Center alignment. ओके, अभी हम अगर यहाँ पे कुछ भी टाइप करेंगे तो वो कहाँ से शुरू होगा, देखो Center से शुरू हो रहा है। ओके, इसको बोलते हैं Center alignment, राइट। और अगर हम चाहते हैं कुछ भी टेक्स्ट अगर हम टाइप किए हैं उसको दोनों साइड में वो इक्वल स्पेस मेंटेन करे, तो ये प्रॉपरली हमें तभी दिखाई देता है जब हम बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट कुछ बनाते हैं, तो वहाँ पे Justify को यूज करते हैं, जिसके द्वारा वो क्या करता है, दोनों तरफ इक्वल स्पेस मेंटेन करता है। ओके, दोनों तरफ क्या करता है, दोनों तरफ इक्वल स्पेस मेंटेन करने की कोशिश करता है। तो देख सकते हो यहाँ पे, जैसे कि फर्स्ट लाइन, सेकेंड लाइन, उसके बाद थर्ड लाइन हम लिखेंगे, तो वहाँ पे वो क्या कर रहा है, इक्वल स्पेस दोनों साइड में मेंटेन कर रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारे डॉक्यूमेंट के दोनों साइड में, ये लेफ्ट साइड में एंड राइट साइड में कोई भी डॉक्यूमेंट बनते वक्त अगर इक्वल स्पेस मेंटेन हो, तो उसके लिए हम जो अलाइनमेंट प्रॉपर्टी यूज करेंगे उसका नाम है Justify alignment. और अगर हम चाहते हैं डॉक्यूमेंट में कुछ भी टाइप करते वक्त वो लेफ्ट साइड से शुरू हो, तो उसके लिए हमें यूज करना पड़ेगा Left alignment. और अगर हम चाहते हैं राइट साइड से शुरू हो तो उसके लिए यूज करेंगे Right alignment. अगर हम चाहते हैं कुछ भी टाइप करने से Center से वो शुरू हो, Center में हमारा टेक्स्ट प्रेजेंट होके रहे, तो उसके लिए हम यूज करेंगे Center alignment. अलाइनमेंट मतलब क्या, प्रेजेंटेशन। हम हमारे टेक्स्ट को एक पर्टिकुलर लाइन में कौन से पोजीशन में प्रेजेंट करना चाहते हैं, लेफ्ट साइड से प्रेजेंट करना शुरू करना चाहते हैं या राइट साइड से प्रेजेंट करना शुरू करना चाहते हैं या फिर Center में प्रेजेंट करना चाहते हैं या फिर Justify अलाइनमेंट अप्लाई करके दोनों साइड में इक्वल स्पेस मेंटेन करके प्रेजेंट करना चाहते हैं। हम हमारे टेक्स्ट को डॉक्यूमेंट में कैसे प्रेजेंट करना चाहते हैं वो हम डिफाइन कर सकते हैं by using text alignment tool. Okay, तो Left align में क्या होता है कि वो लेफ्ट साइड में देखो इक्वल स्पेस मेंटेन करता है हर एक लाइन का। Right align में क्या होता है, राइट साइड में इक्वल स्पेस मेंटेन होता है हर लाइन का। और जस्टिफाइड अलाइनमेंट में क्या होता है, दोनों साइड में इक्वल स्पेस मेंटेन होता है हर लाइन का। ओके, और Center alignment में क्या होता है, जैसे कि हमें Center में कुछ हेडिंग देना होता है, कुछ टॉपिक का हेडिंग देना होता है, तो तब हम प्रीफर करते हैं Center alignment को। सो I think आज के क्लास में समझ आ चुका है कि ये Text alignment क्या है, Text alignment प्रॉपर्टीज के डिफरेंट टाइप्स क्या क्या हैं, left alignment, right alignment, centre alignment and justified alignment. Okay, और ये सारे अलाइनमेंट के प्रॉपर्टीज कहाँ पे गिवन है उसको हमने यूज किया, प्रैक्टिकली देखा। सो I think आज के क्लास में जो टॉपिक हमने डिस्कस किया समझ आ चुका है। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही, thank you.